Hi traders, this is Guru here. So once again welcome back to our channel CPR Price Action Trading CPR by Guru. So आज इस वीडियो में आप लोग के साथ एक ऐसे इंडिकेटर को इंट्रोड्यूस करने वाला हूँ जो आपकी ट्रेडिंग में आपको बहुत हेल्प करने वाला है। इस इंडिकेटर की मदद से आप पहचान सकते हैं कि जब भी आप कोई ट्रेड बाइंग करते हैं, जैसे कोई आ, किसी लेवल का ब्रेकआउट होता है या ब्रेकडाउन होता है, तो उसके लिए हमें एक प्रॉपर वॉल्यूम चाहिए होता है, क्योंकि कभी भी कोई भी जो बड़ा इंपॉर्टेंट सपोर्ट होता है या फिर कोई भी बड़ा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होता है, वो कभी भी वॉल्यूम के बिना ब्रेक नहीं होता। तो आज मैं आपको एक अपने इंडिकेटर के बारे में इंट्रोड्यूस करने जा रहा हूँ जो आपको एक्यूरेट वॉल्यूम देगा और काफ़ी हद तक आप देखिएगा कि हंड्रेड में से 95 टाइम आप उस अगर वॉल्यूम को देखते हैं और यूज़ करते हैं तो आप ईजिली मार्केट का जो फेक ब्रेकआउट है और या फिर वाकई में जो जेन्युइन ब्रेकआउट है उन ब्रेकआउट्स को पकड़ सकते हैं और फेक ब्रेकआउट से बच सकते हैं। चलिए अभी यही चीज़ समझने की कोशिश करते हैं। देखिए सबसे पहले आपको जैसे कि पता है मैं बेसिकली मैं आ, तीन इंडिकेटर मैं यूज़ करता हूँ। मैं फ्यूचर्स में भी कुछ इंडिकेटर्स यूज़ करता हूँ, कुछ इंडिकेटर्स मैं स्पॉट चार्ट में यूज़ करता हूँ। सबसे पहला जो इंडिकेटर मेरा है वो है सीपीआर। सीपीआर मैं बेसिकली सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के लेवल्स के लिए यूज़ करता हूँ। मुझे मैनुअली कोई भी लेवल ड्रॉ करने की जरूरत नहीं, मेरा cpr indicator ऑलरेडी मुझे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के लेवल प्रोवाइड करता है। सेकंड जो चीज़ मैं यूज़ करता हूँ, ई एम ए यूज़ करता हूँ। ई एम ए मैं nine and twenty E M A use करता हूँ। और थर्ड चीज़ मैं वॉल्यूम यूज़ करता हूँ। वॉल्यूम बहुत ज़रूरी है। वॉल्यूम से आप पता कर सकते हैं कि वाकई में जो ब्रेकआउट हो रहा है वो जेन्युइन है या फेक, फेक ब्रेकआउट है। अभी यहाँ पे दो तरीके के वॉल्यूम मैंने लगा रखे। एक है ये वाला वॉल्यूम इंडिकेटर, ये आपको नॉर्मली ट्रेडिंग व्यू पे मिल जाएगा जो कि पब्लिकली आपको अवेलेबल है। अभी यहाँ पे देखिए, पहले इस इंडिकेटर के देखिए, सबसे पहली चीज़ है कि मार्केट का ट्रेंड पता होना जरूरी है। देखिए कभी भी मान चलिए कैंडल्स आपके 920 के नीचे ट्रेड कर रहे हो, कैंडल्स आपके क्या हो रहे हैं 920 EMA के नीचे ट्रेड कर रहे हो, प्लस सीपीआर भी रिजेक्शन का काम करे और सीपीआर का भी ब्रेकडाउन हो जाए तो उस केस में आपका पुट का ट्रेड होगा। तो यहाँ पे आप देखिए हम पुट का ट्रेड ले सकते थे। चलिए अभी हम इसके ऊपर बात नहीं कर रहे, मेन अभी बात कर रहे हैं हम वॉल्यूम के ऊपर। देखिए यहाँ पे क्या हुआ, नॉर्मल वॉल्यूम में आपको यहाँ पे एक बाइंग वॉल्यूम दिखा। अभी जो लोग इस वॉल्यूम को देख के ट्रेड में चढ़े होंगे, जो स्कैल्पिंग वाले वो तो पैसा बना के निकल ही होंगे। देखिए ये इस कैंडल में वॉल्यूम आया, ठीक है, छोटा मोटा स्कैल्पिंग हुआ होगा, लेकिन इसमें ये ज़रूरी नहीं कि इस टाइम पे जब ये वॉल्यूम आया उसी टाइम आपका ऑप्शन का प्राइस भी बढ़ा हो। लेकिन ये देखिए कि ये कैसे एक फेक फेक ब्रेकआउट दिया और उसके बाद देखिए मार्केट ने नीचे रिवर्स कर दिया। अभी यहाँ पे देखिए जो इंडिकेटर मैं यूज़ करता हूँ, इस इंडिकेटर का नाम है एडवांस वॉल्यूम बाय गुरु। तो ये जो इंडिकेटर है ये मेरा खुद का कोड किया गया इंडिकेटर। इसमें अगर पैरामीटर्स की बात करूँ तो इसमें कुछ मूविंग एवरेज के पैरामीटर्स हैं। सो ये मूविंग एवरेज के पैरामीटर्स के ऊपर बेस्ड ये वॉल्यूम। अभी देखिए यहाँ पे पूरे दिन में कितने वॉल्यूम, एक ये वॉल्यूम आया, ठीक है, दो वॉल्यूम आया, ठीक है। उसके बाद ये छोटा मोटा ट्राई करने की कोशिश करी तो हम इसको एक बार के निगेट करते। उसके बाद कोई मेजर वॉल्यूम जो है, तीसरा वॉल्यूम ये है, चौथा वॉल्यूम ये है, और पांचवा ये वॉल्यूम ले लीजिए आप, छठा ये वॉल्यूम ले लीजिए, और सातवां ये वॉल्यूम ले लीजिए, और उसके बाद फिर आठवां बाइंग वॉल्यूम आया, ठीक है। तो आप देख लीजिए यहाँ पे जो मेरा इंडिकेटर है वो वॉल्यूम दिखाई नहीं रहा। वॉल्यूम क्या है, मूविंग एवरेज के नीचे, मतलब कि वॉल्यूम क्या है, ड्राई है। तो इस केस में अगर कोई भी ब्रेकआउट होता है तो वो क्या करेगा, आपको ट्रैप करेगा। तो यहाँ पे देखिए इसने क्या किया, यहाँ पे सेलिंग वॉल्यूम दिखाया, मतलब कि यहाँ पे ये जो वॉल्यूम जो आपने दिखाया आपके नॉर्मल वॉल्यूम ने, that was a fake breakout volume, ठीक है। लोग अक्सर इसी चीज़ को देख के ट्रेड करते हैं और इसी में ट्रैप हो जाते हैं, लेकिन एक्चुअल देखिए यहाँ पे क्या है, सेलिंग वॉल्यूम है। देखिए यहाँ पे सेलिंग वॉल्यूम है, इधर भी सेलिंग वॉल्यूम, तो देखो मार्केट क्या हुआ, गिरा है, ठीक है। और आप देखिए ओपनिंग में क्या हुआ, पहले कैंडल पे क्या हुआ, एक सेलिंग वॉल्यूम आया। देन उसके बाद देखिए फिर एक बड़ा कैंडल बना जहां से इसने 920 से रिएक्शन लिया, then again we had a selling volume. तो this is the confirm trade for going P, आप वॉल्यूम के साथ कंफर्म कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पे जो नॉर्मल वॉल्यूम है, जो ट्रेडिंग व्यू पे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, वो यहाँ पे देखिए वॉल्यूम क्या है, ड्राई है, कोई वॉल्यूम नहीं है, बिल्कुल ड्राई वॉल्यूम। लेकिन जो इंडिकेटर मैं यूज़ कर रहा हूँ इसमें देखिए एक्चुअली जेन्युइन वॉल्यूम दिखाई दे रहा है। आप सेम एज it is पिछली बीस तारीख का देखिए चार्ट, बीस तारीख को क्या हुआ, आ, अगर आप यहाँ पे देखें इस नॉर्मल जो free of cost indicator available, आप देखिए पूरा टाइम वॉल्यूम ड्राई है, मतलब कि वॉल्यूम ही नहीं है मार्केट में। तो आप इस केसेस पे इस इंडिकेटर को देख के, इस वॉल्यूम को देख के क्या डिसीजन, मतलब कि ये जो इंडिकेटर है वॉल्यूम वाला टोटली वेस्ट है। इसके ऊपर अगर आप देख के बैंक निफ्टी निफ्टी में अगर OPTION BUYING करेंगे आप डेफिनेटली 101% क्या करेंगे, लॉस करेंगे, क्योंकि ये आपको एक एक्यूरेट ब्रेकआउट के ऊपर ये वॉल्यूम नहीं देता। दूसरी चीज़ ये आपको ट्रैपिंग वॉल्यूम देता है और इसमें मोस्ट ऑफ टाइम देखा वॉल्यूम ड्राई ही रहता है। लेकिन अभी अगर मैं यहाँ पे आपको अपना वॉल्यूम दिखाता हूँ, इस, इस इंडिकेटर को मैं एक बार के लिए बंद कर देता हूँ, तो हम लोग ये समझते कि ये इंडिकेटर काम का नहीं, तो हम इसको बंद कर दें। अभी यहाँ पे आप देखिए इस वॉल्यूम इंडिकेटर जो मैं यूज़ करता हूँ, सुबह सुबह में देखिए क्या कहीं ना कहीं आ, आपका जो कैंडल्स है वो 920 के ऊपर सपोर्ट ले रहे, तो हम लोग ये समझते हैं कि कहीं ना कहीं हमें पहला ट्रेड अवॉइड करना चाहिए। चलिए ठीक है, हमने अवॉइड किया। लेकिन आप यहाँ पे देखिए इस कंसोलिडेशन का, ये लगभग एक दो तीन चार पाँच कैंडल्स के कंसोलिडेशन को इस वॉल्यूम कैंडल के साथ ब्रेकडाउन हो, तो this was sure short put का ट्रेड। आप यहाँ पे एक अच्छा खासा पुट में स्कैल्प कर सकते थे। अभी यहाँ पे देखिए जब इसने, आपको पता है कि नीचे हमारे पास क्या है, सीपीआर है, तो आप यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि सीपीआर का काम क्या है, अगर मान के चलिए सीपीआर को कोई भी लेवल, अगर मार्केट उस लेवल के ऊपर ट्रेड कर रही है तो वो लेवल क्या करेगा, सपोर्ट का काम करेगा। अगर मार्केट किसी लेवल के नीचे ट्रेड कर रही है तो वो लेवल रेजिस्टेंस का काम करेगा, ठीक है, सिंपल सी चीज़ है।
अभी यहाँ पे देखिए क्या हुआ कि हमारा जो यहाँ पे इसने दो बाइंग वॉल्यूम दे दो, मतलब कि कहीं ना कहीं ये हो रहा है कि कहीं ना कहीं नीचे से बाइंग हो रही है। आप यहाँ पे जेन्युइन ट्रेड कहाँ पे करेंगे, जब इसने 920 के ऊपर सस्टेन करना शुरू कर दिया और वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट दिया। किसके साथ? ग्रीन वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट दिया। So this is a perfect entry for going long. आप यहाँ पे एसएल लगाइए, पहला टारगेट आपका रहेगा डे हाई का, तो डे हाई का आपको टारगेट मिला है, ठीक है। मैं आपको हज़ारों एग्जाम्पल्स दिखा सकता हूँ इस इंडिकेटर के ऊपर। अभी मैं चलिए ये इंडिकेटर जो है इसके ऊपर मैं फॉरेक्स में भी ट्रेड करता हूँ, प्लस इंडियन मार्केट्स में भी ट्रेड करता हूँ। अभी मैं आपको कुछ एग्जांपल फॉरेक्स मार्केट में दिखाता हूँ। चलिए, सो हम लोग यहाँ पे गोल्ड का चार्ट लगाते हैं। <clears throat> सो ये गोल्ड का चार्ट है। सो अभी इसमें जो हमारा, मैं, मैं एक बार ये इंडिकेटर को बंद कर दूँ, इस इंडिकेटर का हमें कोई यूज़ नहीं है। सो बेसिकली अगर आपको मैं आ, हम यहाँ पे फॉरेक्स मार्केट चलती चौबीस घंटे, तो हम इसको करेंगे पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में, हम पाँच मिनट के अंदर नहीं इसके अंदर ट्रेड करेंगे। जो मार्केट जैसे कि इंडियन मार्केट है वो छः घंटे चलती है, तो उस केस में हम लोग क्या करें, पाँच मिनट का चार्ट देखेंगे। लेकिन अगर जो चौबीस घंटे मार्केट चलती है उसमें हमारा टाइम फ्रेम पंद्रह मिनट का होगा। अभी यहाँ पे ये गोल्ड का चार्ट देखिए, यहाँ पे क्या हुआ, जेन्युइन ब्रेकआउट विद वॉल्यूम। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, जेन्युइन ब्रेकआउट, यानी कि ये डे लो था, डे लो किसके साथ टूटा, वॉल्यूम के साथ। आप यहाँ पे भी पकड़ सकते थे, लेकिन आप कंफर्मेशन देखिए कहाँ पे है, वॉल्यूम के साथ। This is the sure short entry for the put. अगर आपको करना है तो फ्यूचर शॉर्ट कर सकते हैं या पुट बाइंग कर सकते हैं ऑप्शन में। So same as it is. अभी यहाँ पे देखिए, अगर मैं पिछले दिन की एग्जांपल दिखाऊं तो देखिए यहाँ पे क्या हुआ, गोल्ड में ब्रेकआउट हुआ सीपीआर का, किसके साथ हुआ, वॉल्यूम के साथ, with volume. Again breakout with with volume. तो जो सेलिंग आई वो किसके साथ आई, वॉल्यूम के साथ आई। मतलब एकदम बहुत तरीके से। अब यहाँ पे देखिए ब्रेकआउट किसके साथ हुआ, वॉल्यूम के साथ हुआ। फिर सेलिंग कितने किस पे आई, वॉल्यूम के साथ। सो, इस इंडिकेटर को आप यूज़ किसी भी, even though in crude oil, आप किसी भी चीज़ में आप यूज़ कर सकते हो। बहुत पावरफुल ये इंडिकेटर है। सो, ये एक ऐसा टूल है जो कि मूविंग एवरेज के ऊपर, ये जो वॉल्यूम है पूरा मूविंग एवरेज के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। इसका मैं पैरामीटर आपको नहीं शेयर कर सकता, लेकिन इसमें एक चीज़ है यूज़ करने का तरीका कि हमें उस वॉल्यूम के ऊपर रिलाई करना है जो ये जे आपका जो ट्वेंटी एस एम ए है इसके ऊपर हमें वॉल्यूम को वैलिड देना है, और इसके नीचे जो भी वॉल्यूम होगा उसको हमें वैल्यू नहीं करना है, उसको हमें तवज्जो नहीं देनी है, ठीक है। तो जहाँ पे बाइंग वॉल्यूम आए वहाँ पे आप बाइंग करिए, जहाँ पे सेलिंग वॉल्यूम आए वहाँ पे सेलिंग करिए। तो स्कैल्पिंग के लिए one of the best tool है। अगर आप प्राइस एक्शन के साथ, अगर आप इस इंडिकेटर, इस वॉल्यूम इंडिकेटर को प्राइस एक्शन के साथ कंपेयर करेंगे और कंपेयर करके ट्रेड करेंगे तो डेफिनेटली पैसा बनाना इजी हो जाएगा। लेकिन अगर ब्लाइंडली चलेंगे, जैसे मान लो इधर बाइंग वॉल्यूम दे दिया आपने, तुक्के से ट्रेड मारे, तो डेफिनेटली उसमें लॉस के चांसेस बढ़ जाएंगे। लेकिन मैं वही चीज़ कहूँगा, हर एक चीज़ को प्राइस एक्शन के साथ देखिए। आप देखिए कि नीचे मार्केट कल क्या कर रहा, कल यहाँ पे देखिए कि पूरा टाइम गोल्ड क्या, सीपीआर के ऊपर था, मतलब कि सपोर्ट की तरह ट्रेड कर रहा था, तो सीपीआर सपोर्ट की तरह कर रहा था। तो इस केस में जैसे ये ब्रेकआउट दे रहा था, तो this is the confirm trend for buying, ठीक है। ऐसे ट्रेड करना है, मतलब कि ब्लाइंडली नहीं जाना है, किसी भी इंडिकेटर के ऊपर ब्लाइंडली रिलाई नहीं करना, उसको प्राइस एक्शन के साथ कंपेयर करिए। जहाँ पे आपकी एक्यूरेसी मान के चलिए आप ब्लाइंडली ट्रेड करेंगे वहाँ पे आपकी एक्यूरेसी रहेगी 40 से पचास परसेंट रहेंगे। अगर आप यही चीज़ प्राइस एक्शन के साथ चलेंगे तो वहाँ पे आपकी एक्यूरेसी 90 टू 95% हो जाएगी। बाकी जो है वो साइकोलॉजी है आपके ऊपर कि आप कैसा ट्रेड करते हैं, कितना होल्ड करते हैं, कितने लॉट साइज में ट्रेड करते हैं, वो सारी चीज़ें मैटर करती हैं, ठीक है। लेकिन इंडिकेटर में कोई कमी नहीं होती, कमी हमारी तरफ से होती है कि हमारा एग्जीक्यूशन में दिक्कत आ जाती है, या फिर हमारी पोजीशन साइजिंग में दिक्कत आ जाती है, या फिर हमारा माइंड सेटअप ही इतना वीक होता है कि हम उस, जैसे मान चलिए यहाँ पे मैंने कॉल का ट्रेड ले दी, इंडिकेटर ने भी कॉल का ट्रेड दे दी, लेकिन मैंने क्या किया, मैं इसी कैंडल में निकल गया, डे हाई पे निकल गया, लेकिन मार्केट उससे ऊपर भाग गया। तो ये साइकोलॉजी का पार्ट हो गया, इसमें इंडिकेटर का कोई दोष नहीं, इंडिकेटर ने तो अपना काम कर दिया, लेकिन हमारी साइकोलॉजी वीक थी, हम इसलिए होल्ड नहीं कर पाए, ठीक है। सो अगर आपको ये इंडिकेटर चाहिए या फिर मेरा एडवांस cpr indicator चाहिए, ये दोनों इंडिकेटर आपको कॉम्बो में मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन इसका मैं प्राइस की बात करूं तो इसका जो प्राइस आपको लगेगा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ लगेंगे, ठीक है। और इस इंडिकेटर का जो एक्सेस रहेगा आपके पास लाइफ टाइम रहने वाला है, आप पूरा ज़िंदगी भर यूज़ कर सकते हो, ठीक है। मैं आपको दोनों इंडिकेटर प्रोवाइड कर दूंगा, वॉल्यूम प्लस एडवांस सीपीआर, तो ये दोनों चीज़ें आपको मिल जाएंगी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ में। और ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ कोई इतना बड़ा अमाउंट नहीं है, आप इजीली एक दिन में ट्रेड करके इस इंडिकेटर, दोनों इंडिकेटर के बेसिस पे आप इजीली ये प्राइस कवर कर सकते हैं और इंडिकेटर का एक्सेस लाइफ टाइम रहेगा। चलिए मिलते हैं वीडियो में, धन्यवाद, नमस्कार।